नमस्कार दोस्तों संध्या वेश कीचन में आपका स्वागत है अगर आपको हमाई रेस्पी अच्छी लगे तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको दवाना बिलकुल मत भूरिए ताकि हमारे नए नए रेसिपी के वीडियो आपको सबसे पहरी मिले अच्छी अच्छी ली है तो आधा प्लवा लिया है और 600 प्रम सुगर लिये आप चाहे तो सुगर ज़्यादा भी दे सकते हैं पर हमने कम लिया है नहीं तो ज़्यादा मीठा हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता है चलिए अब हम गैस की तरफ च अच्छे से चलाएंगे मावा मिल्ट हो चुका है अब अच्छे से नहीं हुआ है थोड़ी गुठलियां रहे गई है अब इसी में डाल देंगे सुगर क्योंकि घर का बना मावा है तो हमने इसको कड़ा की बनाया था पुकि आखते हुआ कि अयां अब गैस को मतिका देंगे और एसे अच्छे से चलाते रहेंगे ताकि हमार सुगर में वरा चुक है यह देखिये पूरई सुगर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और इसा मेल्ट हो चुका है कितना पतला हो गया है अब हम गया इसको तेज कर दिये हैं और इसे थोड़ी दे चलाएंगा और विर्कुल चलाते रहना है छोड़ना नहीं है विर्कुल भी यह देखिए हमारे मिठाई बनने के लिए पूरा तयार हो चुका है बैटर अब हम इसे एक प्लेटर निकाल करके थोड़ी दे ठंडा हो जाएगा इसके बाद हम इसके पेड़े बनाएंगे यह देखिए हमारे मिठाई बनाने के बैटर जो था ठंडा हो चुका है यह देखिए हम छोटे-छोटे इस तरीके से इसको तोड़ करके और इस तरीके से पेड़े बनाएंगे यह आप अपने हि लखकन या गोला कुछ भी ले लीजिए मैं तो इसमें यह अंगूठी ली हूँ और यह इस तरीके से इसको थोड़ा सा प्रिस कर देंगे ज्यादा नहीं करेंगे और एक लखड़ी या टूस्विक कुछ भी ले लीजिए मैं तो यह अगरवस्ति के लीए हूँ और यह यहां कि इसी तरह हम सारे पेड़ों को बना कर तयार कर लेंगे यह हमारे सारे टेस्टी पेड़े बन कर तयार है